इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह से हम Adobe XD के अंदर वाटरफॉल एनिमेशन किस तरह से यूज़ कर सकते हैं या उसे किस तरह से हम क्रिएट कर सकते हैं। आज की ये मेरी वीडियो काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है, इसलिए अगर आप कुछ जानना चाह रहे हैं, कुछ सीखना चाह रहे हैं तो ये मेरी वीडियो कंप्लीट तक देखिएगा ताकि आपको हर चीज़ जो उनसे टोटली अंडरस्टैंडिंग हो सके। अगर ये मेरी वीडियो आपको पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक डेमो दिखा देता हूँ ताकि आपको थोड़ा सा आइडिया हो सके कि एट the and हम करने क्या जा रहे हैं। ये मैंने एक छोटी सी एनिमेशन, वाटरफॉल एनिमेशन बना के रखी हुई है जिसे मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ। जी हाँ, आप देख सकते हैं कि कितनी प्यारी सी हमारे पास एक एनिमेशन आ रही है। इसमें अब आप इसके कलर्स भी चेंज कर सकते हैं, इसकी रोटेशन भी चेंज कर सकते हैं, इसका साइज़ भी चेंज कर सकते हैं। जिस तरह से भी आप इसे यूज़ करना चाहें आप इसे ईजी वे में यूज़ कर सकते हैं अपने प्रोजेक्ट्स के अंदर। इसके अलावा अगर आप Adobe XD के लिए कुछ और जानना चाह रहे हैं कि इसके बेस्ट प्लगइन्स कौन से हैं, किस तरह से हम इसे H T M L, C S S, Java किस तरह से हम इसे ईजी वे में इसके अंदर ऐड कर सकते हैं, अपनी कंप्लीट एक वेबसाइट बना सकते हैं, तो उसके लिए मेरे चैनल पे डिफरेंट वीडियोस पड़ी हुई हैं जिन्हें जाके आप देख सकते हैं, ताकि अगर आप XD को लेके आगे बढ़ना चाह रहे हैं तो आपके टोटली कॉन्सेप्ट जो हैं वो क्लियर हो सके। तो चलिए सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने अपना XD open कर लेना है। मैं सिंपली क्या करता हूँ, न्यू की न्यू के ऊपर क्लिक करता हूँ। यहाँ पे कोई भी आप साइज जो है वो सिलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि एक डेमो वीडियो मैं बना रहा हूँ इसलिए सिंपली थाउजेंड बाय थाउजेंड का एक साइज मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। ये मेरे पास एक सिंपल सा पेज थाउजेंड बाय थाउजेंड का मेरे पास आ चुका है। तो मैं थोड़ा सा साइज इसका इंक्रीज कर लेता हूँ ताकि ईजी वे में इसके ऊपर काम कर सकूँ। Adobe XD के अंदर मैं आपको बताता चलूँ कि जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है वो इसका जस्ट पेन टूल है। पेन टूल अगर आप यूज़ कर लें प्रोफेशनल वे में तो आप काफ़ी ज़्यादा इसके मास्टर लेवल के ऊपर जा सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, पेन टूल को सिलेक्ट कर लेता हूँ और एक लाइन ड्रा कर लेता हूँ। यहाँ पे आपने एक चीज़ अपने माइंड में रखनी है, अगर आप बेसिक लेवल के यूज़र हैं then आपने तो फिर ये लाजमी अपने माइंड में रखनी है। आप देख सकते हैं कि आपने लाइन को बिल्कुल एक्यूरेट वे में सेकंड जहाँ पे आपने छोड़ना है वहाँ पे बिल्कुल एक्यूरेट हो। Adobe XD के अंदर आप देख सकते हैं कि जैसे मैं थोड़ा सा नीचे करता हूँ अपनी लाइन को तो वो मुझे ब्लैक शो कर रही है। जैसे ही वो इसके एक्यूरेट आएगी, अब भाई आप देख सकते हैं कि वो बिल्कुल लाइट ब्लू कलर में मुझे एक साइन शो कर रहा है। इसका मतलब ये है कि यार मेरी लाइंस जो सी वो टोटल एक्यूरेट है, बिल्कुल उनका जो साइज़ है वो बिल्कुल उनकी जो बिल्कुल लेंथ है वो बिल्कुल एक्यूरेट है। तो सिंपली मैं इसे यहाँ पे छोड़ देता हूँ। Then इसके बाद दो टिक मार्क्स अपने लाइन के अंदर ऐड कर लेता हूँ ताकि एक शेप जो सी अच्छी सी मैं उसे ऐड कर सकूँ। अब यहाँ से मैं थोड़ा सा नीचे कर लेता हूँ इसे, इसके ऊपर डबल क्लिक करता हूँ ताकि इसकी राउंड की एक प्यारी सी शेप मेरे पास आ सके। यहाँ से मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सा इसे अप कर लेता हूँ और यहाँ पे भी डबल क्लिक करता हूँ। आप देख सकते हैं कि एक प्यारी सी वाटरफॉल जो शेप है वो हमारे पास क्रिएट हो चुकी है। अब मैं अपनी शेप को जो सा कंप्लीट कर लेता हूँ। जी हाँ, आप देख सकते हैं कि मेरे पास मेरी शेप कंप्लीट हो चुकी है। अब यहाँ पे मैंने सिंपली क्या करना है, अपनी शेप को सिलेक्ट करना है। यहाँ पे मेरे पास राइट साइड बार पे मेरे पास बॉर्डर्स आ रहे हैं, मैं बॉर्डर्स को अनचेक कर दूंगा। Then इसके बाद मेरे पास यहाँ पे कलर्स आ रहे हैं कि आपने कलर्स जो है वो कौन सा ऐड करना है। तो मैं सिंपली क्या करता हूँ, इसमें लाइट ब्लू कलर जो है वो ऐड कर सकता हूँ। आप जैसे जैसे अगर आपको समझ नहीं आती तो आप एक दफ़ा वीडियो देखें, सेकंड टाइम वीडियो देखें, अगर फिर भी आपको समझ नहीं आती आप मुझसे नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मेरे पास जब भी फ्री टाइम अवेल होगा मैं आपको ज़रूर इस चीज़ के बारे में बताऊँगा। जितना ज़्यादा आप इन चीज़ों को प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा आप इन चीज़ों में मास्टर होते जाएंगे। तो जी आप देख सकते हैं कि मैंने एक कलर जो मुझे अच्छा लगा वो मैंने ऐड कर लिया। जो डेमो में आपको दिखाया था वो येलो था, मैंने कहा इसमें थोड़ा सा डिफरेंट हो जाए। अब मैं क्या करूँगा, इसका एक डुप्लीकेट क्रिएट कर लूँगा। डुप्लीकेट क्रिएट करने के टू डिफरेंट वेज है। सिंपली आप यहाँ पे जाके आप साइड बार पे आप देख सकते हैं कि आपके पास ये पाथ की एक ऑप्शन आ रही है, जो नेम हमने रखा हुआ है। आपके पास अगर शो हो रहा है तो ठीक है, अगर नहीं शो हो रहा है ये मेन्यू आपके पास तो आपने सिंपली अब नीचे आपने जाने, ये लेयर्स आपके पास शो हो रही हैं। आपने सिंपली लेयर्स के ऊपर शो क्लिक करना है तो आपके पास ये मेन्यू ओपन हो जाएगी, ये साइड बार आपके पास ओपन हो जाएगी। हम क्या करेंगे, यहाँ से राइट क्लिक करके इसे सिंपली डुप्लीकेट भी कर सकते हैं। अदरवाइज मैं क्या करूँगा, अपने कीबोर्ड से सिंपली ऑल्ट का बटन प्रेस करूँगा और जस्ट सिंपली मेरी एक जोन सी है लेयर जोन सी डुप्लीकेट वो क्रिएट हो चुकी है। जी हाँ, आप देख सकते हैं कि मैंने इसे बिल्कुल इसके साथ छोड़ दिया। यहाँ पे आपने एक चीज़ अपने माइंड में रखनी है। आप देख सकते हैं कि ये सेंटर में हमें हल्की सी वाइट लाइन जो सी वो हमें शो हो रही है। इसका मतलब हमारी जो चीज़ें अभी तक एक्यूरेट साथ में नहीं जुड़ी। तो आपने क्या करना है, आपने बिल्कुल एक्यूरेट करना है। ये सबसे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप इसके बगैर क्या होगा कि आपकी शेप में थोड़ा सा एरर जो से शो होगा। अभी आप देख सकते हैं, जैसा कि देख सकते हैं कि हमारा वो वाइट जो स्पेस हमें सेंटर में शो हो रहा था वो टोटल ख़त्म हो चुका है। आपने ये बात अपने माइंड में रखनी है कि आपका वाइट स्पेस बिल्कुल भी ना शो हो, क्योंकि डेमो वीडियो में मैंने थोड़ा सा जल्दी में बना दिया था, उसमें भी थोड़ा शो हो रहा था, जिसकी वजह से हमारा लास्ट पे जो डिज़ाइन बनता है वो प्यारा नहीं बनता। अभी आप देख सकते हैं कि मैं सबसे पहले मैंने क्या किया, पेन टूल के थ्रू एक जोन सी अपनी शेप ड्रॉ कर ली। आप कोई भी शेप ड्रॉ कर सकते हैं, मैं जस्ट आपको डेमो दिखा रहा हूँ। देन उसके बाद मैंने अपनी लेयर की एक कॉपी कर लिया और दोनों को आपस में मैच कर दिया। अब मैं क्या करूँगा, इन दोनों को सिलेक्ट करूँगा और सिंपली इन अपने कीबोर्ड से कंट्रोल जी का बटन प्रेस करूँगा, इनको एक ग्रुप की शेप में जो से ऐड कर लूँगा। यहाँ पे ये साइड बार पे मेरे पास ग्रुप आ चुका है, तो मैं इस ग्रुप का नेम चेंज करके वाटर रख लेता हूँ ताकि ईजी टू अंडरस्टैंड मेरे लिए ये चीज़ रहे कि कौन सी चीज़ मैंने कहाँ पे की हुई है। इसके बाद मैं क्या करूँगा, एक सिंपल ये आपके पास शेप नज़र आ रही है, आपने सर्कल एक जो है वो ड्रा करना है, इस शेप को आपने सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे आपने क्या करना है, अपने शेप को आपने जो है सर्कल को जो है बिल्कुल स्टार्ट में आप देख सकते हैं कि जहाँ से हमारी ये शेप बैक वाली जो शेप हमारी स्टार्ट हो रही है वहाँ पे जैसे मैं अपनी सर्कल को लेके जाता हूँ तो वहाँ पे आप देख सकते हैं कि लाइट ब्लू कलर की मेरे पास वो लाइन शो कर रहा है। इसका मतलब है कि बिल्कुल एक्यूरेट मेरी लाइन जो मेरा शेप जो है उसके ऊपर आ चुकी है। तो यहाँ से भी मैं इस तरह ऐसे ही करूँगा, साइड बार पे जहाँ पे मेरी दूसरी लेयर उसके साथ मिल रही है वहाँ पे जाकर मैं अपने सर्कल को छोड़ दूंगा। आई होप आपको अंडरस्टैंडिंग हो रही होगी कि मैंने जो शेप क्रिएट किया, अभी जो सर्कल क्रिएट किया है, इसे अपने जो साइड लेफ्ट साइड बार पे और राइट साइड बार पे जहाँ पे मेरे पास साइड जो सी साइड एंड हो रही है वहाँ पे जाकर बिल्कुल एक्यूरेट साइज में इसे छोड़ दिया। अब मैं क्या करूँगा, सिंपली अगेन सबको सिलेक्ट करूंगा और सिंपली राइट क्लिक करके यहाँ पे सिंपली मास्क विद शेप के ऊपर क्लिक कर दूंगा। जी हाँ, आप देख सकते हैं कि हमारे पास एक बहुत ही प्यारी सी जो शेप है वो हमारे पास क्रिएट हो चुकी है, एक वाटरफॉल की शेप हमारे पास आ चुकी है। तो अब मैं क्या करूंगा, ये हमारे पास उसने एक मास्क ग्रुप बना दिया, तो मैं सिंपली इसका नेम चेंज करके क्या करूंगा, वाटर फ्रंट इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। और देन इसके बाद मैं क्या करूंगा, इसके एक डुप्लीकेट क्रिएट करूंगा और इसका नेम जो है वो मैं वाटर बैक कर दूंगा।
ये जस्ट मैं अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए इन वर्डिंग को यूज़ कर रहा हूँ, आप कोई भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद मैं क्या करूँगा, डबल क्लिक करूँगा अपने, सॉरी यहाँ पे मैं क्या करूँगा, अपनी शेप को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे मैं अपनी वाटर फ्रंट जो है इसे सिंपली हाइड कर दूंगा। अब मैंने जस्ट काम करना है अपने वाटर बैग के ऊपर। वाटर बैग के ऊपर मैं क्लिक करूंगा, यहाँ पे वाटर की लेयर को मैं सिलेक्ट करूंगा और यहाँ पे सिंपली जो मेरा डिज़ाइन की जो रोटेशन है उसे मैं थोड़ा सा चेंज कर लूँगा, जो लास्ट साइड बार पे है उसे लेके यहाँ पे छोड़ दूंगा। जी हाँ, आई होप आपको अंडरस्टैंडिंग हो रही होगी। जब स्टार्ट में मैंने किया था, ये देखिए मैंने कंट्रोल जी किया है, जो डिफ़ॉल्ट इसकी सेटिंग्स थी वो अभी आप देख सकते हैं कि मेरी शेप यहाँ पे स्टार्ट हो रही है, बट मैं क्या कर रहा हूँ, इसे थोड़ा सा चेंज कर रहा हूँ, अपनी शेप का थोड़ा स्टाइल है थोड़ा सा उसे चेंज करता हूँ, जो सेकंड उसकी साइड है उसे यहाँ पे ला के सिंपली ड्रैग एंड ड्रॉप कर लूँगा, ताकि जब लास्ट में मेरी जो सी एनिमेशन क्रिएट हो तो उसमें थोड़ा सा रोटेशन का जो इफेक्ट है वो ऐड हो सके। इसके बाद मैं क्या करूँगा, सिंपली इस शेप का जो सा वो कलर चेंज कर दूंगा, जो अभी मैंने इसकी साइड जो सी चेंज की है, इसका कलर कुछ भी जो भी आपको अच्छा लगता है आप उसे यूज़ कर सकते हैं। मैं सिंपली जो सा जो फर्स्ट शेप थी उसके लिए मैंने लाइट ब्लू यूज़ किया था, इसके लिए मैं हार्ड ब्लू यूज़ कर लेता हूँ। और देन सिंपली इसके बाद मैं क्या करूँगा, अपनी शेप को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे पास फ्लिप हॉरिजॉन्टल है, मैं सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा ताकि मेरी जो शेप है वो थोड़ी सी सेकंड साइड पे जो सी है वो मूव हो चुके। अब हमारी ये बन चुकी है, तो मैं क्या करूँगा, सिंपली अपने वाटर फ्रंट जो है उसे शो कर दूंगा ताकि वो प्रॉपरली हमारे पास शो हो सके। अभी आई होप आपको अंडरस्टैंडिंग हो रही होगी। मे भी अगर आपको मेरी वर्डिंग की थोड़ी सी समझ नहीं आ रही तो आप मुझसे नीचे पूछ सकते, दोबारा आप देख सकते हैं ताकि आपको टोटली जो सी अंडरस्टैंडिंग हो सके। जी हाँ, अभी हमने क्या करना है, आप देख सकते हैं कि हमारा पहला स्टेप जो है वो कंप्लीट हो चुका है। हमने एक बेसिक जो है अपना वाटर शेप क्रिएट कर ली है। अब मैं क्या करूँगा, सिंपली अपने इस ग्रुप को जो है डुप्लीकेट कर लूँगा। अभी आप देख सकते हैं कि मेरे पास टू शेप्स जो सी आ चुकी है, तो अब मैं सेकंड शेप के ऊपर क्या करूँगा, बेसिकली हम जो है रोटेट कर रहे हैं। जस्ट जो फर्स्ट फेज है हमारा, हम उसे सिंपल उसे तो नहीं ना रोटेट कर सकते, इसलिए हमें जो है एक और शेप चाहिए, एक हमें और शेप चाहिए ताकि हम उसे प्रॉपरली जो है मूव कर सकें। अब ये मेरे पास सेकंड जो है वो शेप आ चुकी है, दोनों मैंने ग्रुप्स क्रिएट कर लिए हैं। यहाँ पे आपने मैं आप देख सकते हैं कि कस्टम कॉलम टू जो है मैंने उसे सेलेक्ट किया हुआ है। यहाँ पे अगेन जो है मैंने जो है इसका वाटर फ्रंट जो है इसमें इसमें वाटर फ्रंट को जो है थोड़ा सा चेंज करना है इसकी स्टाइल को ताकि ये अच्छा लग सके। यहाँ पे इसे छोड़ देना है। देन इसके बाद मैंने अपना ये ब्लू वाला वाटर बैग जो है इसे सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे वाटर को सिलेक्ट करना है और इसकी जो सी लोकेशन वो थोड़ी सी चेंज कर लेनी है, उसे ऑपोजिट साइड में जो है मूव कर देना है। जी हाँ, जस्ट आपने इतना सा काम करना है। आप देख सकते हैं कि ये हमारे पास ये जो बेसिक हमारा जो है वो दोनों क्रिएट हो चुकी हैं। अभी ये हमारा बेसिक काम कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे मैंने क्या करना है, अब इसमें एनिमेशन जो सी वो ऐड करनी है। एनिमेशन ऐड करने के लिए मैं सिंपली prototype के ऊपर क्लिक करूंगा। इसके लिए अगर आप एडवांस लेवल की जो सी एनिमेशन देखना चाह रहे हैं तो वो भी मैंने अपने चैनल पे वीडियोस बना के रखी हुई है, जिसमें मैंने जस्ट XD का ये मेरा चैनल है, इसके अंदर मैंने जस्ट बात की है XD के बारे में, उसमें बताया कि आप XD को प्रॉपर वे में किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा चीज़ों का मैंने इसके अंदर बताया हुआ है। तो मैं सिंपली क्या करूँगा, prototype के ऊपर क्लिक कर दूंगा। जैसे आप prototype के ऊपर क्लिक करेंगे, आप अपने फर्स्ट कस्टम लेयर को जो है सिलेक्ट करेंगे तो आपको साइड बार पे ये एरो शो हो जाएगा। मैं सिंपली क्या करता हूँ, इसे ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूँ।
और साइड बार पे ये मेरे पास आप देख सकते हैं कि डिफरेंट ऑप्शंस आ रही हैं। अगर तो आप ओल्ड जो है XD यूज़ कर रहे हैं तो उस पर जो है आपका थोड़ा सा डिफरेंट होगा। राइट क्लिक करेंगे तो देन आपके पास ये सारी ऑप्शंस शो हो जाएंगी। अगर आप लेटेस्ट वर्जन यूज़ कर रहे हैं तो आपके पास ये साइड बार पे आ जाएगा। तो यहाँ पे आपने सिंपली क्या करना है, टैब बाय डिफॉल्ट जो है सेलेक्ट होगा। यहाँ पे आपने टाइम को सिलेक्ट कर लेना है और टाइम डिले जो था उसका बाय डिफॉल्ट जीरो सेकंड है उसे रहने देना। उसके बाद हमारे पास टाइप आ रहा है, यहाँ पे हमने क्या करना है, ऑटो एनिमेशन को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास ईजिंग आ रहा है तो ईजिंग में आपने सिंपली क्या करना है, नन को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे हमारे पास ड्यूरेशन आ रही है तो ड्यूरेशन में आपने क्या करना है, टू एंड हाफ सेकंड जो है आपने उन्हें सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपने अपने सेकंड कस्टम लेयर को सिलेक्ट करना है और इसको सिंपली जो है अपनी फर्स्ट लेयर के साथ अटैच कर देना है। और यहाँ पे आपने जो कुछ जैसा भी है उसे वैसा रहने देना और यहाँ पे सिंपली आपने क्या करना है, ड्यूरेशन को जस्ट चेंज करके जीरो जीरो सेकंड कर देना है। जस्ट इतना सा काम आपने करना है। या आप, आप समझे कि हमारी बेसिक जो एनिमेशन वो क्रिएट हो चुकी है। तो मैं सिंपली क्या करता हूँ, प्ले के बटन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। जी हाँ, आप देख सकते हैं कि हमारी बेसिक जो एनिमेशन है वो क्रिएट हो चुकी है। कितनी प्यारी है, कोई मुश्किल नहीं है। अगेन एंड अगेन चीज़ों को देखें आपको थोड़ी सी और समझ आ जाएगी। अब मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सा इसमें अफेक्ट्स और ऐड कर लेता हूँ। मैं सिंपली डिज़ाइन के ऑप्शन पे आऊँगा, यहाँ पे सर्कल को सिलेक्ट कर लूँगा। सर्कल को सिलेक्ट करने के बाद मैं अपनी टोटल जो मेरे पास मेरी शेप पड़ी है उसे मैं हाइड कर लूँगा अपने सर्कल के पीछे और सिंपली इसके ऊपर राइट क्लिक करके अपने सर्कल के ऊपर अरेंज सेंड टू बैक के ऊपर क्लिक कर दूंगा। मैंने अपनी पोजीशन जो सी है सर्कल को उसे सेंड टू बैक कर दिया। देन उसके बाद ये हमारे पास साइड बार पे बॉर्डर आ रहा है। यहाँ पे आपने माइंड में रखनी है ये चीज़ कि आपका जो सर्कल अभी नो द टाइम आपने सेंड टू बैक किया जस्ट वही सिलेक्ट हो। यहाँ पे आपने बॉर्डर का साइज जो है वो थोड़ा सा इंक्रीज कर लेना है। आपने सिंपली क्या करना है, फोर्टी तक जो है उसे सिलेक्ट करना है। उसके बाद जो बॉर्डर का कलर है आपने वो कोशिश ये करनी है कि जो आपका सर्कल में कलर्स यूज़ हो रहे हैं आप उसके साथ उसे मैचिंग कर दें। इसके अलावा अगर आगे ये ज़्यादा आपके डिज़ाइनिंग थिंकिंग के ऊपर डिपेंड करता है कि आप इन चीज़ों को किस तरह से लेके चलते हैं। देन उसके बाद आपने सिंपली क्या करना है, आपने फिल की ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ यहाँ पे आपको डिफरेंट ऑप्शन नज़र आ रही हैं कि आपका कलर जो है वो किस शेप से किस तरफ जाए। तो आपने सिंपली क्या करना है, फर्स्ट वाले को चेक करना है। यहाँ से आपने पेन टूल सिलेक्ट कर लेना ताकि आपकी जो एक्यूरेट साइज़ है, जो आपकी कलर है वो जो है वो सिलेक्ट हो चुके हो जाए। तो सेकंड वाले पे मैं ऐसे करूँगा। देन उसके बाद मैं थोड़ा सा इसकी डेंसिटी जो है वो मैं कम कर लूँगा ताकि ये थोड़ी सी अच्छी सी शेप हमें जो है वो प्रोवाइड कर सके। जी हाँ, अब यहाँ मैं बॉर्डर पे आता हूँ, बॉर्डर को भी थोड़ा सा लाइट कर लेता हूँ ताकि ये अच्छा लग सके। जी हाँ, ये हमारे पास क्रिएट हो चुकी है। अब आपने सिंपली क्या करना है, आपने सिंपली इनको कॉपी कर लेना है जो आपके पास बना पड़ा हुआ है। सिंपली कॉपी करके फर्स्ट लेयर से आपने सेकंड लेयर के ऊपर उसे पेस्ट कर देना है। जस्ट इतना सा काम आपने करना है। अब आपको मैं प्ले करके दिखाता हूँ ताकि आपको नजर आए। जी हाँ, आप देख रहे हैं हमारे पास कितनी प्यारी सी एक रोटेशन की एनिमेशन हमारे पास बन चुकी है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे जो सर्कल ऑलरेडी मैंने क्रिएट किया है उसे completely control C control V करके कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ। आप देख सकते हैं कि एक डिफरेंट हमारे पास सर्कल क्रिएट हो चुका है। अगेन मैं एक और काम करूँगा कि इसकी एक और कॉपी जनरेट कर लूँगा ताकि दो सर्कल्स मेरे पास क्रिएट हो जाएँ। आप देख सकते हैं कि मेरे पास दो सर्कल्स आ चुके हैं। तो अब मैं क्या करूँगा, इन दोनों को सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद आप ये देख सकते हैं कि मेरे पास सिलेक्ट करने के बाद आपने क्या करना है, सिंपली आपको ये साइड बार पे ऑप्शन नज़र आ रही है सबट्रैक्ट, आपने सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अभी आप देख सकते हैं कि हमारे पास एक थोड़ी सी डिफरेंट शेप जो सी वो क्रिएट हो चुकी है। इसे मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सा एडजस्ट कर लेता हूँ इधर पे ताकि ये अच्छा सा लग सके। जी हाँ, अब मैं सिंपली इसे सॉरी मैं इसे यहाँ पे ला के पेस्ट कर दूँगा। अभी मैं एक दफ़ा आपको प्ले करके दिखाता हूँ, आप देख लें। आप इसमें अगर और एडिटिंग चेंजिंग करना चाहे तो आप इजी वे में इसे कर सकते हैं। I hope आपके टोटल कॉन्सेप्ट्स जो एनिमेशन से रिलेटेड हैं इस छोटी सी वीडियो में टोटल तो नहीं, कुछ तो क्लियर हो ही गए होंगे। अगेन अगर आपको कुछ नहीं समझ आता तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मेरे से पूछ सकते हैं। अदरवाइज मेरे चैनल पे और काफ़ी ज़्यादा adobe xd से रिलेटेड वीडियोस पड़ी हुई हैं, जिसमें जस्ट मैंने XD के बारे में बताया कि किस तरह से आप बिगनर टू प्रोफेशनल लेवल इसके ऊपर जा सकते हैं। I hope आपको ये मेरी वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। चले आपको मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।